Welcome to my YouTube channel exam score. जिन बच्चों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो डेन डू सब्सक्राइब. अगर आपको प्रॉफिट लगता है इस यूट्यूब चैनल, आपकी स्टडी में अगर इम्प्रूवमेंट होता है तो लाइक भी कर दें। अगर आप चाहते हो कि इस पेंडेमिक बीमारी में किसी और की हेल्प हो जाए तो ये उन लोगों को भी शेयर कर दो, ठीक है। तो बच्चों क्लास सेवन का सेवन चैप्टर आज स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप तक सिक्स चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो प्लेलिस्ट बनी है, जाके पूरी प्लेलिस्ट में एक एक एक्सरसाइज अच्छे से कराइए, आप जाके वहाँ देख सकते हैं, एक बार चेक कर लो, चेक करने में क्या जा रहा है, ठीक है। तो सेवन पॉइंट वन है, चैप्टर का नाम जो है linear equation and one variable. Book का नाम तो अच्छे से पता होगा जो ये पढ़ रहे होंगे, थंबनेल में लिखा है, पहली पेज फ्रंट बुक का है, ठीक है। <clears throat> तो linear equation वन वेरिएबल क्या होता है, तो आप जो एक्सरसाइज क्वेश्चन लिखे उनके द्वारा हम आपको समझा देते इजी वे में और कोई टेंशन नहीं होगी, ठीक है। तो देखो इक्वेशन तो ये होती है, ठीक है, कंप्लीट द टेबल ये। तो बच्चों ये इक्वेशन लिखी है नीचे, ये इनकी वैल्यू रखी है, तो ये वेरिएबल है हमारा, ये देखो, ये देखो आपको पहले चैप्टर में सिक्स पॉइंट सिक्स चैप्टर में मैंने वेरिएबल के बारे में, कांस्टेंट के बारे में अच्छे से बताया। जिन नहीं पता है वो एक बार ज़रूर देख लें इस चैप्टर को, तो ऐसे आसानी हो जाएगी बच्चों समझने में, ठीक है। तो बच्चों ये कह रहा है एक्स की वैल्यू अगर ज़ीरो रखें, अगर हम ज़ीरो रखते हैं बच्चों, यहाँ देखो, अगर एक्स की जगह ज़ीरो रखें, ये हमारा लिखा हूँ बहुत ध्यान से, अगर एक्स की जगह ज़ीरो रखें तो माइनस फाइव, तो माइनस फाइव तो आ नहीं रहा, तो ये बोला whether is equation is satisfy, तो यस और नहीं तो नो, तो ये सेटिस्फाई नहीं हो रही, नो, ठीक है। दूसरा अब इसको देख लेते हैं, X plus seven equal to two, अगर माइनस फाइव रखेंगे प्लस सेवन इसको सॉल्व करेंगे तो टू, तो ये हमारा टू इक्वल आ रहा, तो यस ये सेटिस्फाई हो रहा, तो ये हमारा यस, बस। अब इसको दूसरे को देख लेते हैं, ये लिखा है three x twenty four equal to zero, three multiply six minus twenty four, तो ये क्या कितना हो जाएगा एटीन माइनस ट्वेंटी फोर, तो माइनस का सिक्स आ जाएगा, तो आना चाहिए ज़ीरो, तो ये नो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कुछ यस कुछ नो। बात समझ में आ गई तीनों क्वेश्चन मैंने क्या किया, कुछ नहीं रखा, वैल्यू पुट किया। अब बच्चों ये माइनस का sixteen, sorry sixteen x plus का सिक्सटीन इक्वल टू ज़ीरो आना चाहिए, तो sixteen multiply minus one plus sixteen, तो minus sixteen plus sixteen equal to zero, तो ज़ीरो यहाँ ज़ीरो यहाँ, तो क्या हो जाएगा हमारा यस।
ठीक है, ये हमारा हो गया, ठीक है। अब check whether the value given in the bracket, ये बोल रहा है दूसरे क्वेश्चन में check whether the value given in the bracket if is the solution of the corresponding equation और नॉट, मतलब इसका सॉल्यूशन है कि नहीं है। तो यस सॉल्यूशन यस और नो। पहले तो देखो हम सॉल्व करते हैं, तो देखो एक्स का क्या रखेंगे, minus seven, minus seven plus thirteen, तो सॉल्व कर, करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा सिक्स। तो यस सॉल्यूशन है इसका ये, ठीक है, तो यस आ जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए क्या यस सॉल्यूशन है, इसमें रखते भाई। अब एक्स की जगह फोर रखें तो eight multiply four minus four, अब इसको सॉल्व करें तो कितना हो जाएगा थर्टी टू माइनस फोर क्या जाएगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का ट्वेंटी एट, तो यह सॉल्यूशन है, ठीक है। इसको देखें पी इक्वल टू ये कितना हो जाएगा three multiply five minus four, solve करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा फिफ्टीन, ठीक है। और फिफ्टीन में से माइनस फोर करोगे इलेवन, आना चाहिए हमारा फोर्टीन आर इलेवन, तो ये नो, ये सॉल्यूशन नहीं है। यह है इट इज़, तो कोई दिक्कत नहीं, इतने में आ जाएगा, ठीक है, सॉल्यूशन नो यस, ठीक है। इतने टीचर देखेगा तो समझ जाएगा। तो आप समझ गए वेरिएबल का मतलब क्या होता है। जो वेरिएबल है हमें उसकी वैल्यू निकालनी पड़ती है, वैल्यू दी जाएगी उसे इक्वेशन में पुट करनी पड़ेगी। ये हमारी इक्वेशंस हैं, ये देखो इक्वेशंस है, हमें वैल्यू दी गई, पुट करके चेक करना कि हमारे इतने इक्वल ये आ रहा कि नहीं आ रहा, ठीक है। ये होती वेरिएबल है। और वन वेरिएबल सभी में वन है, कोई दूसरा लेटर तो आ नहीं गया, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर हम चलते हैं इसके थ्री क्वेश्चन पर, ठीक है। अगर आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप किसी की हेल्प करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप के द्वारा, फेसबुक द्वारा अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करो, उनकी भी पढ़ाई हो, दोनों लोग साथ मिलकर पढ़ेंगे तो मज़ा आ जाएगा पढ़ाई में, ठीक है। तो कोशिश आपकी यही रही दूसरे की हेल्प करने की, और आपकी भी हेल्प होती रहेगी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं बच्चों। बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, बच्चों को बहुत कम आते हैं, तो प्लीज़ बोर्ड पे ही फोकस करना, क्योंकि जो लैंग्वेज वाले क्वेश्चन जो होते हैं ना वो घुमा देते हैं बच्चे। लैंग्वेज तो पढ़ते नहीं, वो सोचते हैं डायरेक्ट नंबर मिल जाए प्लस माइनस मल्टीप्लाई करके फटाफट आंसर निकाल डालें। ऐसा नहीं होता। मैथ एक कॉम्प्लेक्स चीज़ है, उसमें इंग्लिश भी समझना है, उसको नंबर भी समझना है, उसमें दिमाग भी लगाना है, हर चीज़ लगाना है। तभी तो मैथ को सबसे ऊपर रखा गया है सब्जेक्ट को, कि जिसका मैथ स्ट्रॉन्ग है ना, मैथ में जिसने दिमाग लगा लिया उसके सारे सब्जेक्ट ईजी हो जाते हैं, उसमें सारा दिमाग लगाना ही नहीं पड़ता।
वो तो सारे पढ़ना पड़ता है और प्रैक्टिस करनी पड़ती है, समझना पड़ता है कि क्या कैसा है, ठीक है। इसको थोड़ा दिमाग कौन से मेंटल जैसा होता है, मेंटल दिमाग कर देता है, दही बना देता है। हम देखो write equation for the following statement, तो इक्वेशन बनानी है तो बहुत ध्यान से देखना। The sum of nine times, nine times a number, ठीक है, आ नंबर, ठीक है, नाइन टाइम्स ए, ठीक है, नाइन टाइम्स ए बोला, नाइन टाइम्स का मतलब है नाइन मल्टीप्लाई ए, यही हुआ nine times, and, and six, ठीक है, एंड सिक्स मतलब क्या है, सम, सम मतलब क्या है, नाइन टाइम्स ए और एंड का मतलब प्लस सिक्स इक्वल टू बराबर ट्वेंटी फोर। तो ये क्वेश्चन हमारी अगर देखें तो ये बन जाएगी nine times A plus six equal to twenty four, बस इसी ये, ये था हमारा आंसर, ठीक है, कुछ करना ही नहीं था। देखो आप एक बार देख लो ना, the sum nine times A plus six equal to, इसका मतलब इक्वल टू ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब बी पढ़ते हैं, बी वाला, a number B, a number B, कोई नंबर बी है, बी नंबर है, डिवाइड कर रहे हैं सेवन से, गिव दे रहा फाइव, तो B divide by seven equal to five. अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों, B upon seven equal to five, तो हमारा ये स्टेटमेंट बन गया, ठीक है। कुछ करना था नहीं करना था, आप देखो ना, ठीक है। तो हम एक लाइन बनाते चले जा रहे ना, कंफ्यूजन होता चला जाएगा, ठीक है। ये तो ये हो गया और ये हमारा ये क्वेश्चन हो गया, ठीक है। इसको हम लिख दे रहे हैं, ठीक है, तो आपको कठिनाई ना हो, ठीक है। तो लिखा है if twelve is taken away from five times of Y, ठीक है। वो कह रहा है ट्वेल्व को अगर हम टेकन अवे, टेकन मतलब निकाल लें, निकालने का मतलब माइनस कर लें, किस में से करना है, फ्रॉम में से फाइव टाइम्स ऑफ वाई, यानी फाइव यहाँ ऐसा बना दे रहे, फाइव टाइम्स ऑफ वाई में से हम ट्वेल्व निकाल लें तो हमें गे-, गेट कितना मिल जाता है, गेट माने फोर्टी मिल जाएगा। तो हमारा ये हो गया, बस क्या था, कुछ था ही नहीं। एक बार और देख ले रहे, ट्वेल्व को निकालना है किसमें से, फाइव टाइम्स ऑफ वाई, और क्या मिलना चाहिए चालीस, तो फाइव टाइम में वाई में से ट्वेल्व निकाल ले इक्वल टू फोर्टी, ठीक है। Simran father is forty one years, जो सिमरन के फादर हैं, मतलब सिमरन के फादर हैं, वो कहते हैं फोर्टी वन ईयर्स के हैं, ठीक है, गुड है। फोर्टी वन ईयर्स के ही, जो ही किसके लिए यूज़ किया गया बेटा, फादर के लिए, ध्यान रखना ये फादर हैं, मेल हैं, उसी के लिए इस, इसके हटा दे रहे, ठीक है, फादर के लिए, ठीक है। Is five years older than three times of Simran is, ठीक है।
अब सिमरन इज की फाइव टाइम से पाँच ईयर्स ओल्ड है, ठीक है। तो देखो हम सिमरन से लेट कर लेते हैं, इसे लेट कर, let Simran is equal to Y मान ले रहे, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। तो हमारा फाइव क्या बोला सर, थ्री टाइम्स, ये बोला three times, three times of Y, ठीक है, ओल्डर माने बड़ी, फाइव ईयर्स बड़ी है, फोर्टी वन, बस यही हो गया भाई, इक्वेशन बन गई थ्री टाइम्स ऑफ वाई, पाँच साल ज़्यादा है कि फादर की एज आ गई इक्वल टू, यही था और कुछ नहीं था। इसको हम यूँ कर देते हैं बच्चों, यूँ सर खतरा पसड़ तो नहीं लग रही, आराम से एक बार रिवीजन कर लेना आराम से। अब क्या है आइसोसेलेस ट्रायंगल, भाई आइसोसेलेस क्या हो, जिसकी दो भुजाएं बराबर होती तो हम यहाँ बना देते रहे, इसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं, ये क्या बना दिया मैंने, ठीक है, ठीक, जिसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है। The base angle are equal, मतलब ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, ठीक है, मान लो अब ये एंगल और ये एंगल इक्वल है तो ये साइड और ये साइड इक्वल होगी, ध्यान रखना, जिसकी एंगल इक्वल हो उसकी साइड। अब कह रहा है ये ईच is the, अब कह रहा है each the base angle, base angle each मतलब जो a angle is double is vertex angle, अगर वर्टेक्स का एक्स है तो ये टू एक्स होगा, बस। अब क्या बोला, इस इन आइसोसेलेस ट्रायंगल, तो क्या करेंगे हम इसमें, X plus two X plus two X equal to one eighty, यही हमारी इक्वेशन होती है, ठीक है। चलो the sum of two consecutive odd number, अब बताओ ऑड नंबर के बीच में गैप कितना होता, अगर ये थ्री है तो ये, ये वन है, थ्री है, ये फाइव, तो टू टू का नंबर गैप होता। अगर हम ये एक्स मान लें तो दूसरा हमारा नंबर कौन सा हो जाएगा, एक्स प्लस टू, इन दोनों को सम कर दो, X plus X plus two equal to हमारा कितना, फोर्टी फोर आ गया, ठीक है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया, आने चाहिए, मेहनत तो मैं कर रहा हूँ बराबर, आप भी करो, ठीक है, मिल दोनों करेंगे और जीत लेंगे मैथ को, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर हमारे थर्ड तक कंप्लीट, तो फोर वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज़ इसको एक वीडियो दोबारा देख लें, फास्ट फॉरवर्ड में देख लें, किसी स्लो मोशन में देख लें, आप इसे ज़रूर देखें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चलते हैं फोर पर, ठीक है बच्चों।
बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर है, अब इसकी लैंग्वेज लिखनी है, कुछ नहीं लिखनी। तो देखो कैसे करते हैं, बहुत सिंपल है। देखो देखो लिखना है x added to seven gives nine, बस, ठीक है, ये आ गई, ज़्यादा कुछ डर नहीं करना, ठीक है। ठीक है, दूसरा क्या, three times of P divided by sum of P and five gives sixteen, बस हो गया। देखा, अब देखो sum of four times P and two gives twenty, same इसका बनना। देखो subtract, subtracted from two times of x five, सब यहाँ फाइव लिख लो, यहाँ तो five, five subtract from two times of x gives twenty, बस। कॉपी में मैच नहीं हुआ कुछ, लेकिन सिंपल समझिएगा, फिर समझा दे रहे। X added to seven, x added to seven gives nine, ठीक है। Three times of P, three times of P divide by sum of P plus five gives sixteen, ठीक है। Sum of four times P and two gives twenty, ठीक है। Five subtract from two times of x, two times x में फाइव सब्ट्रैक्ट गिव्स ट्वेंटी, बस इतना ही कुछ था और कुछ नहीं था, ठीक। तो I hope आपको क्वेश्चन नंबर फोर तक समझ में आ गए। अगर कोई भी डाउट बनता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आपको ये वीडियो हेल्प करता है, चैनल को अभी लाइक करें, अभी सब्सक्राइब करें, और अगर दूसरों की हेल्प करना चाहते हो तो अभी दूसरों को शेयर कर डालो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखें और घर में ही रहें, ठीक है।
We're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live.